नमस्कार, welcome to Vidya Institute. आज आपको पीछे वाइट बोर्ड नज़र आ रहा होगा, ये इसलिए कि आज मैं आपको कोई मैथ्स का क्वेश्चन कराने वाला नहीं हूँ। आज मैं आपसे कुछ जनरल बातें करना चाहूँगा। बहुत टाइम से मेरा मन था कि एक ऐसी वीडियो बनाऊँ जो सभी के लिए यूज़फुल हो, स्पेशली मेरे पुराने स्टूडेंट्स के लिए मेरी आज की वीडियो होगी। आप सभी देख रहे हैं कि जो हमारा एटमॉस्फेयर है वो कितना नेगेटिव है। आज के टाइम में हर एक कोई किसी न किसी वजह से दुखी है, परेशान है। हर किसी के जीवन में कुछ ना कुछ परिस्थितियाँ आती रहती हैं। तो मैं आज उसके बारे में आपको एक छोटी सी क्लास दूंगा। मैं वैसे बहुत अच्छा, मैं अच्छा स्पीकर नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मेरा बहुत मन था, इसलिए मैं आज ही आपके लिए एक वीडियो बना रहा हूँ। अगर कोई आपको कमी लगे तो ज़रूर कमेंट करना, अच्छी लगे या बुरी लगे, आप हंस भी सकते हो। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो है जीवन में आई परिस्थितियों को हम क्या समझें। हर किसी की लाइफ में कुछ ना कुछ स्ट्रगल है, कुछ दुख है, कुछ पीड़ा है, तो उनको हम क्या समझें कि आसानी से उसको पार कर सकें। तो जो हमारा टॉपिक है उसका मैं हेडिंग दूंगा कि जीवन में आई परिस्थितियों को हम क्या समझें। ठीक है, तो क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। एक बार एक टीचर क्लास में एंटर करता है तो वो सभी को एक वाइट पेपर देता है जिस पे एक डॉट बना होता है, और सभी स्टूडेंट से बोलता है कि आपको जो नज़र आ रहा है उसके बारे में आप कुछ लिखो। तो सभी स्टूडेंट्स लिखना स्टार्ट कर देते हैं जल्दी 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 जल्दी। कुछ देर बाद जब वो टीचर कलेक्ट करता है पेपर तो वो देखता है कि सभी ने उस डॉट के बारे में लिखा है कि वो डॉट का कलर कैसा है, वो कौन से, किसी ने तो लिखा कौन से पेन से बनाया गया है, जेल पेन है, बॉल पेन है, डायमेंशंस क्या है, रेडियस क्या है, ये सब जिस पे जो भी पॉसिबल हुआ उसने उस डॉट के बारे में लिखा। किसी ने भी उस वाइट पेपर को नहीं देखा जो इतना बड़ा था, उसके बारे में किसी ने कुछ नहीं लिखा। यही हाल हमारा सबका भी है कि जीवन में हमें क्या नहीं मिला है हम उसके बारे में सोचते रहते हैं। कब फेलियर हुआ, कब फ्रस्ट्रेशन आई, कब किसी ने हमें धोखा दिया, अन्याय किया, ऐसे किया, ये सारी बातों की एक लंबी सी लिस्ट हमारे दिमाग में होती है और हम उसके बारे में सोच सोच के अपने आप को ही परेशान करते रहते हैं। और ये सोचते रहते हैं कि जब भी मौका लगेगा उससे इस बात का बदला लेंगे, उसको नीचा दिखाएंगे इस चीज़ का, और उसको तो कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है, लेकिन हम ये सोच सोच के अपने आप को ही दुखी करते रहते हैं। तो आपको हर पुरानी चीज़ पे जो पहले हो चुकी है उस पर फुल स्टॉप लगाना आना चाहिए कि जो हो गया सो हो गया। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो लाइफ में मैंने महसूस की है वो है फुल स्टॉप लगाना। हालांकि ये भी हो सकता है कि मैं भी इस चीज़ को अप्लाई नहीं कर पाता हूँ अपनी लाइफ में कभी-कभी, लेकिन आप कोशिश करेंगे तो ज़रूर कहीं ना कहीं इस चीज़ को अप्लाई करने से आपको फ़ायदा होगा। तो मैं आज आपको पांच बातें बताऊंगा जिनमें से कोई सी भी एक आप अपनी लाइफ में जब कोई दिक्कत आती है, कोई प्रॉब्लम आती है, उसमें उसको अप्लाई करोगे तो ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा। तो क्लास स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है जीवन में आई परिस्थितियों को क्या समझें। तो फर्स्ट पॉइंट है हमारा कि परिस्थितियों को हम क्या समझें, पेपर समझे। अरे भैया पेपर है, परीक्षा है, एग्ज़ाम है, और परीक्षा में क्या करना होता है, पास होना। पास भी केवल पास नहीं होना, पास विद ऑनर, अच्छे मार्क्स से पास होना है। क्योंकि अगर हम परिस्थितियों से पार पाएंगे तो फिर हम अगली क्लास में पहुंचेंगे और नेक्स्ट क्लास में हम वो नहीं होंगे जो पहले थे। अब हमारा जो है, हमारी ग्रोथ हो चुकी है, हमें एक नया एक्सपीरियंस मिल चुका है। द रिजल्ट इज़ ग्रोथ. जब नेक्स्ट क्लास में आएंगे तो हमारी ग्रोथ हो चुकी है। और क्या करना होता है पेपर के लिए, तैयारी करनी होती है, अटेंशन रखना होता है। अटेंशन नहीं रखेंगे तो फेल हो जाएंगे, फ्रस्ट्रेशन होगी। किसी भी पेपर के लिए हमें पहले से प्रिपेयर होना होता है, मेंटली एंड फिजिकली दोनों। अंग्रेजी में कहावत है, grace of God helps in everything except passing exam without study. तो पहले से प्रिपेयर होना बहुत ज़रूरी होता है। कोई हमने ग्रुप में कोई अपना प्रस्ताव रखा, कोई प्रपोजल रखा, किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया, हर किसी ने उसकी बुराई करी, तो क्या हुआ? ज़रूरी है कोई हमारी हर बात मान ले? किससे एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी, जीरो एक्सपेक्टेशन पॉलिसी। कोई दो, दोस्त तुम्हारा बीमार पड़ गया, अरे जाओ दोस्त के पास, उसकी हेल्प करो, बोलो भैया पेपर है, पास होना है, जल्दी से जल्दी ठीक हो जाओ, अगली क्लास में जाना है। तो इस तरह से अगर हम हर परिस्थितियों को पेपर समझेंगे तो हमें उसका ज़रूर कुछ ना कुछ हमें हेल्प मिलेगी। और हमें पता चल गया कि एक पेपर है, इसमें पास होना है, तो जल्दी से जल्दी ये परीक्षा भी गुजर जाएगी। जीवन में हर पल एक पेपर की तरह ट्रीट करना है तो हमें कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मैं अपने आप को अनुभव के आधार पर बोल रहा हूँ। तो फर्स्ट पॉइंट था हमारा, जीवन में आई परिस्थितियों को क्या समझना है, पेपर समझना है। किसी ने निंदा की, किसी ने असहयोग किया, पेपर है, सब निकल जाएंगे। धीरे धीरे हम अगले स्टेज पे लाइफ की आ जाएंगे। ठीक है। तो नंबर टू जो मेरा पॉइंट है वो है परिस्थितियों को क्या समझना चाहिए, गेस्ट समझना चाहिए। अरे भाई मेहमान है, आया चला जाएगा, कुछ टाइम के लिए आया, अतिथि है हमारा। और जब गेस्ट आता है तो हम क्या करते हैं, उसकी अच्छे से खातिरदारी करते हैं, उसको अच्छे से हम चीज़ सारी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। तो फिर मेहमान क्या होता है, खुशी खुशी विदा होता है। इस तरह से ही अगर परिस्थितियाँ आती हैं, हम उनका सामना करते हैं, खुशी खुशी उनका सामना करते हैं, तो वो भी जल्दी से जल्दी विदा होंगी। बीमारी हो गई, बुखार है, 102 बुखार है, अरे वाह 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 102 बुखार है, पैर में बहुत दर्द हो रहा है, हेडेक हो रहा है, तो बीमारी भी सोचेगी यार इसके ऊपर तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो बड़ा खुश है, तो जल्दी से जल्दी जाने की ट्राई करेगी, जल्दी जल्दी चली जाएगी वो। आजकल कोरोना हो रहा है, कोरोना मेहमान है, आया है, किसी न किसी दिन चला जाएगा, सबके पास आ रहा है, हमारे पास भी आ जाए, देख लेंगे। इतनी खातिरदारी करेंगे कि डर के ही भाग जाएगा कि भाई इसके ऊपर तो कुछ असर ही नहीं हो रहा है। बीमारी में हम कभी-कभी बिस्तर पे हो जाते हैं तो उस टाइम को यूटिलाइज़ करेंगे फॉर फ्यूचर प्लानिंग, है ना। पलंग पे बैठ के प्लानिंग करनी है फ्यूचर की, क्योंकि वैसे तो हमें टाइम मिलता नहीं है, ज़्यादातर सभी लोग एकदम बिजी रहते हैं। अब बीमार हो गए तो चलो हम अपना कुछ प्लान कर सकते हैं आगे के लिए। इसके अलावा हम भगवान को भी याद रख सकते हैं उस दौरान, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है, लोग परमात्मा को भूल चुके हैं, तो उस टाइम पे आप परमात्मा को याद रख सक-, कर सकते हो। कुछ भी पूजा पाठ या जो भी आपको सही लगता है वो आप कर सकते हो, किताबें पढ़ सकते हो उस तरह से। तो दो पॉइंट हो गए हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है जो मेरा बहुत फेवरेट है, वो है sight scene. Sight scene, sight scene है। साइट सीन का मतलब है सीन चल रहे हैं, बदलते जा रहे हैं। अभी लाइफ में सुख है, अभी कुछ टाइम बाद दुख आ जाएगा। कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है, नथिंग इज़ परमानेंट. मूवी की तरह चले जा रही है, चले जा रही है। अभी दुख का सीन है, थोड़ी देर बाद सुख का सीन होगा। तो हमें ये इंतज़ार करना होता है कि ये वाला सीन भी गुजर जाएगा। जैसे अकबर और बीरबल की छोटी सी बात है, एक बार अकबर ने बोला, थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट था अकबर, उसने बीरबल से बोला, बीरबल यार कुछ ऐसी बात बताओ जिसको मैं लाइफ में हमेशा के लिए अप्लाई कर सकूँ, तो मेरे को कभी दुख सुख का एहसास ना हो। तो बीरबल ने बहुत सोच समझ के बोला कि महाराज आपको एक बात बताता हूँ, आप हमेशा ये एक सेंटेंस याद रखो कि यह वक्त भी गुजर जाएगा, दिस टू विल पास. ये सेंटेंस आपको हमेशा काम आएगा, दुख में भी और सुख में भी। अगर दुख में चल रहे हैं तो हम क्या सोचेंगे कि ये दु-, ये वक्त भी चला जाएगा। ऐसे ही अगर सुख आएगा तो भी बहुत ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो टाइम भी निकल जाएगा। इस तरह से हम साइट सीन की तरह ट्रीट करेंगे। एक मूवी चल रही है, एक ड्रामा चल रहा है, जिसमें हम भी एक एक्टर हैं, अपना रोल भी हम उसमें देख सकते हैं कि हम सही से प्ले कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। मान लो हम ट्रेन में जा रहे हैं, ट्रेन की खिड़की से बाहर झाँकते हैं, कहीं पे देखते हैं पहले दो बच्चे खेल रहे हैं या कुछ बच्चे खेल रहे हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है उनको देख के। तो फिर हम आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं किसी की मैरिज हो रही है तो बड़ी खुशी होती है। तो क्या हम वहाँ पे चेन खींच के बोलेंगे कि हमें देखना है कि क्या हो रहा है? आगे चले तो झगड़ा हो रहा है, बहुत बुरी तरह झगड़ा हो रहा है, तो क्या हम दुखी होते हैं? हमारा ध्यान पूरा मंजिल पे रहता है कि हमें कहाँ पे जाना है। तो इस तरह से लाइफ की हर परिस्थितियों को हम अगर साइट सीन की तरह ट्रीट करेंगे तो हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम कम होगी। ये मेरा एक्सपीरियंस है। तो आप हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी कोई परिस्थिति आए तो हम उसको क्या समझ सकते हैं, पेपर। उसको हम समझ सकते हैं गेस्ट है भाई चला जाएगा जल्दी चला, उसको हम साइट सीन समझ सकते हैं। तो ये तीन पॉइंट हो गए। और हमारा नेक्स्ट पॉइंट है फोर्थ, पेपर टाइगर। परिस्थितियाँ आए तो उन्हें क्या समझना चाहिए? पेपर टाइगर, कागज़ के शेर। दिखने में तो बड़े डरावने लगते हैं, बट है नहीं, बिल्कुल खोखले हैं, अंदर से खोखले हैं। उनके साथ हमें खेलना है। टॉयज समझ सकते हो आप, खिलौना समझ लो, पेपर टाइगर कह लो या खिलौना कह लो। तो खिलौनों से क्या करते हैं? खेलते हैं, टाइम पास करते हैं, है ना। और खिलौनों से क्या होता है? खिलौनों से बुद्धि शार्प होती है, पजल गेम होते हैं, तो उनसे हमारी बुद्धि तीव्र तीव्र होती है। तो जब हम परिस्थितियों को खिलौना समझेंगे तो उनको खिलौने की तरह ट्रीट करेंगे, तो उनके साथ हम मज़े मज़े में खेल खेल के परिस्थितियों को जो है आगे निकाल देंगे। तो जितने भी हमारे परिस्थितियाँ आती हैं उनसे डरना नहीं है, घबराना नहीं है, उनको ऐसा समझना है जैसे कागज़ के शेर हैं और हम असलियत के शेर हैं। आएंगे तो उनकी गर्दन दबोच देंगे और सही कर देंगे। तो चार हो गए। और पांचवा और जो सबसे इम्पोर्टेंट है मेरे हिसाब से वो है छैनी हथौड़ा। छैनी हथौड़ा क्या करते हैं? छैनी हथौड़ा, छैनी हथौड़े से मूर्ति तैयार होती है। तो मूर्ति तैयार हो रही है, परिस्थिति परिस्थितियाँ जो है छैनी हथौड़े की तरह आई हैं और एक सुंदर सी मूर्ति तैयार कर रहे हैं हम, मतलब मूर्ति की तरह प्रिपेयर तैयार हो रहे हैं। और जब मूर्ति तैयार होती है तो जो फाइनल टच होते हैं वो बहुत पेनफुल होते हैं। तो परिस्थितियाँ हमें थोड़ा सा पेन दे रही हैं, इसका मतलब अच्छी से अच्छी मूर्ति तैयार हो रही है। तो जितनी ज़्यादा चोट पड़ेगी उतनी ही मूर्ति सही तैयार अच्छी होगी। मतलब तो परिस्थितियाँ को हम क्या मानेंगे कि ये फिनिशिंग टच है, मूर्ति जो तैयार हो रही है उसके लिए एक फिनिशिंग टच है। अभी मूर्ति तैयार हुई है, नाक थोड़ी टेढ़ी है तो उसको सही करना है, तो बहुत शार्प हमें वो देने पड़ेंगे, उसके लिए टचिंग देनी पड़ेगी, चोट लगानी पड़ेगी। तो जितनी ज़्यादा चोट लगेगी उतनी ज़्यादा सुंदर मूर्ति तैयार होगी। तो मैंने आपको पांच बातें बताई हैं, अगर इनको आप अप्लाई करोगे अपनी life में तो ज़रूर कुछ ना कुछ मतलब आपको बल मिलेगा उन परिस्थितियों को फेस करने से। आप, आप हल्के से हल्के हो जाओगे, उन परिस्थितियों को फेस करोगे। जाते जाते एक बात और अपनी तरफ से आपको कहना चाहता हूँ कि life में जो कुछ भी हो रहा है, हमारी life में जो भी परिस्थितियाँ आ रही हैं, जो भी कुछ हो रहा है, वो हमारी ही कर्मों का फल है। चाहे हमने पास्ट में किए हैं, कभी भी किए हैं, कोई भी बात हमारे लिए अनडिजर्व नहीं है, है ना। Not a single blow undeserve to us. जो भी कुछ हमारे साथ हो रहा है उसके लिए हम डिजर्व करते हैं और हमारे साथ यही होना चाहिए। जीवन में जो भी परिस्थितियाँ आती हैं हर चीज़ में कल्याण है। जो हमें अभी लग रहा है कि ये कल हम कि बहुत दुखदाई है, बहुत पेनफुल है, लेकिन एक वक्त के बाद हमें पता चलेगा कि जो कुछ हुआ था वो अच्छा हुआ था। तो ये बात हमेशा याद रखें। इस पॉइंट पे मैं अगली वीडियो बनाऊंगा, अगर आप सब बोलोगे, आप सबको ये अच्छी लगेगी तो कमेंट करना ज़रूर। जैसे मैंने आपको पॉइंट्स बताए ऐसे पॉइंट्स आप भी सोच सकते हैं। मैं तो बहुत सारे बता सकता हूँ, लेकिन मैं अभी आपको एक बता रहा हूँ, पारस।
पारस पत्थर, है ना। तो आप सोचना कि पारस पत्थर मैंने क्यों लिया है, और इस तरह के और भी जो भी पॉइंट्स हैं वो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, जिनसे कि हमें मेंटल स्ट्रेंथ मिलती है इन सबको करने से, ठीक है। और अगर वीडियो पसंद आई है तो कमेंट ज़रूर करना, कोई गलती हो तो उसको ज़रूर बताना, और अगर आप सबको अच्छा लगेगा तो मैं इस तरह की और वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। और शेयर सब्सक्राइब करना ज़रूर अगर पसंद आए तो। Thank you very much.